अब आप देखें कि आप यहाँ कोई कमजोर नहीं, बहुत सारी बहनें सोच रही होंगी, भाई सोच रही होंगे, अरे नहीं हमारे जीवन में तो ये प्रोब्लम है, हमें तो ये बीमारी है, इस बीमारी में तो हमें बहुत कमजोर बना दिया, आज आपको एक अदुबुद सकते बता दू कि हम शरीर से कम और मन से ज़्यादा बिमार होते हैं और जिस दिन हम मन से बिमार हो जाते हैं उस दिन दुनिया का कोई भी डॉक्टर हमें ठीक नहीं कर सकता आज यदि आपको अपनी बिमारी ठीक करनी है तो सोच बदल दीजिए शरीर से भले ही बिमार हो लेकिन मन से बिमार ना होना मन से मुस्कुराना और शुब शुब सोचना शुब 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 बोलना अब आप कोगे बेंजी शुब सुब सोचना शुब सुब बोलना पेट में भ्यंकर दर्द है बताऊंगी तो सही ना कि पेट में दर्द है डोक्तर को भी गरवालों को भी अब शुब शुब कहां सोचू जब दर्द है तो कैसे अपनी बात रखनी है देखिए क्योंकि हम जो भी सोचते हैं जो भी बोलते हैं अगर हम बहुत नेगेटिव सोचते हैं तो हमारी एनरजी नेगेटिव एनरजी में मिल जाती है और चुंबत की तरह बहुँ गुणा रुप में नेगेटिव एनरजी को खीच कर हमारे पास ले आती है हमारा अबामंडल, हमारा ओरा बिलकुल नगार अत्मक होता जाता है और दिनों दिन इस्तिती सिच्वेशन खराब गड़बड अशुब होती जाती है और यदि हमारी सोच पोजेटिव है तो ये पोजेटिव एनरजी भी ब्रमांड में पहुचती है प्रमांड की सारी पोजेटिव अनर्जी को खीच कर मेरे पास लाती है और मेरे बिगड़े काम बनाती है दुर भागी को सो भागी में बदलती है ये मेरे मन की ताकत है ये मेरे मन की ताकत है तो अगर आपको बताना भी ये पेट में दर्द है तो रोकर बिचारा बनकर लाजार बनकर नहीं हाँ मेरे पेट में दर्द है पर मुझे पुरा विश्वास है ये जल्दी ही ठीक हो जाएगा मैंने अपनी बात नहीं कह दी और प्रमान में पोजेटिव एनर्जी ही छोड़ दी जब आप डॉक्टर के पास जाओ तो डॉक्टर हैरान हो जाए सोच में पढ़ जाएगी पेशिंट आया है क्या मुस्कुराते में जाना उसके पास और उससे कहना डॉक्टर साथ अब मैं तुमारे पास आ गई हूँ और मुझे पूरा विश्वास से तुमारी पहली गोली से ही मेरी ये बीमारी ठीक हो जाएगी बीमारी ऐसे जाएगी ऐसे जो एक साल से घर करे पड़ी है न वो ऐसे निकलेगी पहली ही गोली आपके अंदर काम करना शुरू कर देगी ये आपके विचार की ताकत है शक्ति अजमा के देखिए और चमतकार देखिए क्योंकि आपके मिन में हर लोग को ठीक करने की ताकत है आप सूच में नहीं सकते कितनी बड़ी ताकत को हम लिए बैखे हैं